अगर हम मॉलिब्डेनम आयरन प्रोटीन की बात करते हैं, ये लार्ज होता है as compare to F E protein, क्योंकि इसके अंदर मॉलिब्डेनम भी एडिशनली प्रेजेंट है, तो ये लार्ज प्रोटीन होता है। और इसके अंदर दो टाइप के मेटल सेंटर्स होते हैं। वो मेटल सेंटर्स जो यहाँ पे एग्जिस्ट करते हैं, मैं यहाँ लिख देती हूँ, मेटल सेंटर्स यहाँ पे एग्जिस्ट करते हैं। वो जो मेटल सेंटर्स होते हैं वो बेसिकली होते हैं F E M O C O, इसे बोला जाता है iron molybdenum cofactor. Hello everyone, welcome back to my channel. तो आप में से एक स्टूडेंट की रिक्वेस्ट थी कि मैं organization and working of nitrogenase पे वीडियो बनाऊं, तो उस पर वीडियो आ गई है। और इसको अच्छे से समझना कि किस तरीके से नाइट्रोजनेज जो होता है वो दिखता है, उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है और किस तरीके से वो काम करता है, ये दोनों चीज़ें मैं आज की क्लास में आपको बताऊंगी। नाइट्रोजनेज जो एंजाइम होता है ना, वो बेसिकली एक कॉम्प्लेक्स एंजाइम है। ऐसा नहीं है कि वो बहुत सिंपल सा एक एंजाइम होता है, काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लेक्स एंजाइम होता है। और ये एंजाइम जो होता है ये मिलता कहाँ है आपको, तो मैं यहाँ पे आपको लिख के बता रही हूँ। नाइट्रोजनेज जो आपको मिलेगा ये कुछ बैक्टीरिया में आपको मिलता है, तो सर्टेन बैक्टीरिया लिखा जाता है, नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया में आपको मिलेगा। इसके अलावा कुछ आर्किया में भी होता है, तो मतलब ऐसा नहीं है कि आर्की बैक्टीरिया में ये एब्सेंट होता है, वहाँ पे भी एग्जिस्ट करता है। ये जो एंजाइम होता है इसके पास दो कंपोनेंट्स होते हैं, दो कंपोनेंट्स यहाँ पे एग्जिस्ट करते हैं। कौन कौन से दो कंपोनेंट्स होते हैं? एक होता है जिसे एफ ई प्रोटीन बोला जाता है, तो आयरन कंटेनिंग प्रोटीन होता है। इसके अलावा एक और होता है जिसे मॉलिब्डेनम आयरन प्रोटीन बोलते हैं। तो ये बेसिकली एक कॉम्प्लेक्स प्रोटीन है जिसके अंदर मॉलिब्डेनम भी है और आयरन भी है, दोनों चीज़ें प्रेजेंट हैं। तो ये दो चीज़ें हैं, दो कंपोनेंट्स हैं जो नाइट्रोजनेज के अंदर एग्जिस्ट करते हैं। अब इसके बाद आपको क्या याद रखना है कि ये दोनों जो प्रोटीन है ये है कैसे, तो इनमें से जो आयरन प्रोटीन होता है वो काफ़ी ज़्यादा स्मॉल प्रोटीन होता है, तो छोटा सा प्रोटीन होता है जिसके पास एक सिंगल क्लस्टर होता है। किस चीज़ का? Four F E four S करके एक क्लस्टर होता है, तो इसका एक सिंगल क्लस्टर इसके पास पाया जाता है। सिंगल लिख लेते हैं, तो सिंगल क्लस्टर इसके अंदर एग्जिस्ट करता है। यही है जो आयरन कंटेनिंग चीज़ है। और ये बेसिकली इलेक्ट्रॉन कैरियर की तरह काम करता है। It acts as the electron carrier for किसके लिए काम करेगा, तो ये मॉलिब्डेनम आयरन का जो कॉम्प्लेक्स है उसके लिए इलेक्ट्रॉन कैरियर की तरह काम करता है। अगर हम मॉलिब्डेनम आयरन प्रोटीन की बात करते हैं, ये लार्ज होता है as compare to F E protein, क्योंकि इसके अंदर मॉलिब्डेनम भी एडिशनली प्रेजेंट है, तो ये लार्ज प्रोटीन होता है। और इसके अंदर दो टाइप के मेटल सेंटर्स होते हैं। वो मेटल सेंटर्स जो यहाँ पे एग्जिस्ट करते हैं, मैं यहाँ लिख देती हूँ, मेटल सेंटर्स यहाँ पे एग्जिस्ट करते हैं। वो जो मेटल सेंटर्स होते हैं वो बेसिकली होते हैं F E M O सी ओ, इसे बोला जाता है आयरन मॉलिब्डेनम कोफैक्टर, ठीक है, सी ओ कोफैक्टर के लिए है। और इसके अलावा एक और सेंटर होता है जिसे पी क्लस्टर के नाम से जाना जाता है, पी क्लस्टर। इसमें से नाइट्रोजन फिक्सेशन के लिए जो एक्टिव साइट होती है वो ये होती है। तो नाइट्रोजन फिक्सेशन बेसिकली ये करता है जो कोफैक्टर यहाँ पे एग्जिस्ट कर रहा है। अब हम Organization की अगर बात करते हैं तो नाइट्रोजनेज की जो Organization होती है बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होती है और अभी भी इसके बहुत सारे स्ट्रक्चर और फंक्शन से रिलेटेड जो डिटेल्स हैं वो क्लियर नहीं है। बट कुछ रीसेंट स्टडीज़ ये बताती हैं कि जो भी इसके की फीचर्स होते हैं वो कौन कौन से हैं और क्या क्या की चैलेंजेस हैं जब भी हम नाइट्रोजनेज को स्टडी करना चाहते हैं। सबसे पहला जो की चैलेंज आता है वो ये कि ये ऑक्सीजन सेंसिटिव एंजाइम्स होता है। ऑक्सीजन सेंसिटिव एंजाइम है तो ऑक्सीजन इसे नहीं चाहिए होती आसपास, अनएरोबिक कंडीशन चाहिए होती है बेसिकली काम करने के लिए। तो अनएरोबिक कंडीशन मेंटेन करना इसके सामने, इसके आसपास बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इसकी पूरी एक्टिविटी के लिए। इसीलिए पूरे एंजाइम सिस्टम को स्टडी करना, Organization को स्टडी करना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है क्योंकि हमें अनएरोबिक कंडीशन मेंटेन करनी पड़ेगी तभी जाके इसकी स्टडी जो है वो हम कर सकते हैं। तो इसके लिए बहुत सारे प्रोसीजर्स हैं, अप्रोचेज हैं जो हम यूज़ कर सकते हैं। जैसे एक्सरे क्रिस्टेलोग्राफी भी एक टेक्निक होती है, उसका यूज़ कर सकते हैं हम इसे स्टडी करने के लिए। कुछ रिसर्चर्स ने दो हज़ार अठारह में यूज़ भी किया था इस टेक्निक को, जिससे कि एफई प्रोटीन का उन्होंने स्ट्रक्चर या स्ट्रक्चरल जो भी Organization है उसे देखने की कोशिश की थी। इसके अलावा एक और मेथड होता है, ये मैं आपको थ्योरेटिकली बता रही हूँ, इतना ज़्यादा आपके लिए इम्पोर्टेंट नहीं है तो थोड़ा आप सुन सकते हो बस। दूसरी जो अप्रोच होती है वो होती है electron paramagnetic resonance, E P R spectroscopy बोला जाता है उसे। ये टेक्निक जो होती है वो रिसर्चर्स को इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर को स्टडी करने में हेल्प करती है। तो हमें दो चीज़ें स्टडी करनी है, एक तो ये जो प्रोटीन कॉम्प्लेक्सेस हैं, दूसरा कि इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट किस तरीके से होता है। तो इस तरीके के पाथवेज या अप्रोचेज यूज़ करी साइंटिस्ट ने और सोचा कि इनकी Organization को थोड़ा बहुत देख लेते हैं। As far as the working is concerned, अगर हम नाइट्रोजनेज किस तरीके से काम करता है ये बोलें तो बहुत सारे स्टेप्स में वो काम करता है। ये स्टेप्स कौन कौन से होते हैं तो वो स्टेप्स अब हम डिस्कस कर लेते हैं working के, क्योंकि वो ज़्यादातर बुक्स में आपको मिलेंगे नहीं। ये जो कंटेंट मैंने यहाँ प्रिपेयर किया है रिसर्च आर्टिकल्स से किया है, तो इसीलिए आप इसके बारे में थोड़ा डिटेल में जान पाएंगे कि किस तरीके से नाइट्रोजनेज काम करता है। इसके जो भी स्टेप्स होते हैं उनमें से सबसे पहला स्टेप जो होता है वो होता है रिडक्शन का। किस चीज़ का रिडक्शन होता है? रिडक्शन ऑफ जो कोफैक्टर मैंने आपको बताया था, आयरन मॉलिब्डेनम कोफैक्टर जो होता है, जो कि किस में प्रेजेंट है, इन मॉलिब्डेनम आयरन प्रोटीन के अंदर प्रेजेंट है। तो उसके अंदर जो ये कोफैक्टर एग्जिस्ट कर रहा है उसका रिडक्शन होता है।
एक्टिव साइट के, बेसिकली एक्टिव साइट के पास। किस वजह से? क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स का ये ट्रांसफर कर देता है, इस पे बेसिकली इलेक्ट्रॉन्स आ जाते हैं from F E protein. So basically this is getting electrons from the F E protein, इसीलिए F E M O cofactor का रिडक्शन हो रहा है क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स को वो एक्सेप्ट कर रहा है। ठीक है, जब ये रिडक्शन इसका हो जाएगा तभी एक्टिवेट हो जाता है, तभी इसका एक्टिवेशन देखने को मिलता है। और जब ये एक्टिव साइट जो इसकी होती है उसके अंदर जब भी ये पूरी प्रोसेस हो गई, रिडक्शन हो गया, तभी जाके ये क्या करेगा कि मॉलिक्यूलर नाइट्रोजन को एन टू को अमोनिया में एन एच थ्री में कन्वर्ट कर पाएगा, जो कि एक्चुअल में नाइट्रोजनेज का फंक्शन है नाइट्रोजन फिक्सेशन में। ठीक है, इस रिएक्शन में लगभग एट इलेक्ट्रॉन्स और एट प्रोटॉन्स की रिक्वायरमेंट होती है, तो वो भी मैं यहाँ लिख देती हूँ आपको, ये आपको याद रखना है ये। और ये सारे इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स देता कौन है? तो ये बेसिकली एफ ई प्रोटीन देता है, और जो कैरियर प्रोटीन्स बीच में इन्वॉल्व होंगे वो सारे डोनेट करते हैं। एग्जैक्ट मैकेनिज्म नाइट्रोजन रिडक्शन का नाइट्रोजनेज से इतना ज़्यादा पता नहीं है, मतलब एग्जैक्ट नहीं पता कि किस तरीके से कैसी चीज़ें होती हैं। बस बोला जाता है कि इलेक्ट्रॉन्स प्रोटॉन्स जो होते हैं वो नाइट्रोजन जो मॉलिक्यूल है उससे बाइंड करते हैं और तभी जाके रिएक्शन जो है वो कैरी आउट होता है। तो इस तरीके से पूरा जो चीज़ है वो होती है और फाइनल प्रोडक्ट जो भी बनेगा वो अमोनिया जो है वो प्रोड्यूस होता है। तो एक्चुअल में ये सीरीज ऑफ स्टेप्स हैं, तो ऐसा नहीं है कि ये फर्स्ट स्टेप ही मैं आपको बता रही हूँ, ये सीरीज ऑफ स्टेप्स हैं जो मैंने आपको साथ में ही बता दिए हैं। इस तरीके से अमोनिया जो है वो प्रोड्यूस होता है और फाइनल प्रोडक्ट जो पूरे रिएक्शन का है नाइट्रोजन फिक्सेशन का वो अमोनिया ही होता है और वही है जो कि सोर्स है नाइट्रोजन का पूरे cell के लिए। तो ओवरऑल अगर हम बोलें तो नाइट्रोजनेज का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है बायोलॉजिकल फिक्सेशन ऑफ नाइट्रोजन में। एंड ये सारा एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन का जो फिक्सेशन है ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स मैकेनिज्म से कैरी आउट होता है, जिसके बारे में अभी स्टडीज़ चल रही हैं, तो एग्जैक्टली हम नहीं बता सकते हैं। बट हाँ, x-ray crystallography and E P R spectroscopy मैं यहाँ लिख देती हूँ, x ray crystallography, x-ray crystallography और इसके अलावा एक और है जिसे हम ई पी आर बोलते हैं, E P R spectroscopy, E P R spectroscopy. तो ये सारे मैकेनिज्म्स जो हैं ये अभी चल रहे हैं, कैरी आउट हो रहे हैं और उसके थ्रू ही पता चलेगा कि किस तरीके से सारा प्रोसेस जो है वो कैरी आउट होता है। I hope you like this video. इसे लाइक, शेयर और इसके नीचे कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, टिल then bye bye.